तो आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ राजस्थानी काचरे का अचार। ये अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, एकदम मसालेदार चटपटा अचार आज हम बनाएंगे। इस टाइम में ये काचरे आपको इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। खास करके राजस्थान में ये अचार काफ़ी पसंद किया जाता है, सभी के घर में आपको इजीली मिल जाएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी अचार होता है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एकदम फ्रेश ताज़ा ताज़ा ये काचरे लिए हैं। एक किलो के करीब ये काचरे हैं जो एकदम फ्रेश हैं और एकदम टाइट टाइट आपको काचरे लेने हैं अचार बनाने के लिए। इस तरह से बाहर से एकदम सख्त होने चाहिए, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होने चाहिए। इन्हें आपको अच्छे से वॉश करने के बाद कपड़े से पोंछ लेना है और अब आपको इसे कट कर लेना है। तो इस तरह से इसके साइड के कॉर्नर्स हटा लेंगे और फिर हम इस तरह से कट कर लेंगे। बीच में से पतले लंबे स्लाइसेस में कट करेंगे। एक काचरे को हम चार पीसेस में कट कर रहे हैं। और अगर आपके काचरे छोटे साइज के हैं तो आप इन्हें दो पीसेस में भी कट कर सकते हैं या फिर आप इन्हें इस तरह से क्यूब्स में भी कट कर सकते हैं। जैसा आपको खाना पसंद है अचार, उस हिसाब से आप इसे कट कर लीजिएगा। और इन काचरे के बीज को आपको इस तरह से चख लेना है ताकि जो काचरे हैं वो कड़वे ना हो। कुछ काचरे कड़वे भी होते हैं तो आपको सब काचरे को एक एक करके चख लेना है ताकि आपका पूरा अचार ख़राब ना हो। और इस अचार को बनाने के लिए आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि आपको इन काचरों को पील ऑफ नहीं करना है, इनके छिलके नहीं निकालने हैं। इन सभी काचरों को आपको छिलकों के साथ ही कट करना है। अगर आप छिलके निकाल देंगे तो अचार जल्दी गल जाएगा, जल्दी ख़राब हो जाएगा। और आप छिलकों के साथ बनाएंगे तो ये अचार काफ़ी सालों तक चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और टेस्ट भी अच्छा लगेगा और दिखने में भी बढ़िया रहेगा। तो ये सभी काचरे आप इस तरह से कट कर लें। और कट करने के बाद अब आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच ही मैं यहाँ पर नमक ऐड कर लूँगी। हल्दी और नमक को इन सभी काचरों में अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से कोट कर लेना है हल्दी और नमक को। हल्दी और नमक डालने से अचार में हल्दी और नमक डालने से इन काचरों में जितना भी मॉइस्चर है अंदर तक वो बाहर आ जाएगा। तो इसलिए आपको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब आपको इसे धूप में रख देना है। आप चाहें तो सूती कपड़े पर फैलाकर भी रख सकते हैं या फिर इस तरह से प्लेट में भी रख सकते हैं। दो से तीन घंटे के लिए धूप में रख दें ताकि इसमें जितना भी मॉइस्चर पानी बने वो एकदम सूख जाए और एकदम आपका अचार जो है वो बढ़िया बने, लंबे समय तक चलेगा इस प्रोसेस को करने से। इन सभी काचरों को प्लेट में इस तरह से साइड कर दें ताकि जो पानी है वो एक तरफ इकट्ठा हो जाए। और कुछ घंटों के बाद आप देख पा रहे हैं ये जो काचरे हैं वो सूख गए हैं, इनका जो मॉइस्चर है वो निकल गया है। ये देखिए इस तरह से प्लेट में हमने साइड किया था तो कुछ काचरे के बीज और हल्दी नमक का पानी बन करके साइड में आ गया है। ये काचरे जो हैं वो अचार बनाने के लिए रेडी हो गए हैं। अब आपको इसे साइड रख देना है। गैस पर आपको लेनी है एक कढ़ाई और इसमें आपको ऐड करना है कच्ची घनी सरसों का तेल। यह अचार बनाने के लिए यूज़ होता है ये सरसों का तेल, जिससे अचार का जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़िया आता है। तेल को आपको अच्छे से भाप निकलने तक गर्म कर लेना है और थोड़ी देर में आप देख पा रहे हैं तेल में से भाप निकल रही है, तेल अच्छे से गर्म हो गया है। गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और ऑयल को आपको हल्का ठंडा कर लेना है। हल्का ठंडा होने के बाद आपको इसमें ऐड करना है एक छोटी चम्मच जीरा। साथ ही आपको इसमें चार से पाँच लौंग ऐड कर लेनी है। जीरे और लौंग के अच्छे से चटक जाने के बाद और ऑयल के हल्का सा और ठंडा हो जाने के बाद आपको इसमें चुटकी भर हींग ऐड कर लेनी है। साथ ही ऐड करेंगे दो टेबलस्पून दाना मेथी, हाफ टेबलस्पून कलौंजी ऐड करेंगे। इसके बाद आपको इसमें ऐड कर लेनी है सौंफ। अचार के लिए जो मोटी वाली सौंफ होती है वो आपको इसमें ऐड करनी है दो टेबलस्पून और एक टेबलस्पून आपको इसमें राई दाल ऐड कर लेनी है, जिससे अचार में खट्टा चटपटा टेस्ट आएगा। सभी खड़े मसालों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लें ऑयल में और इसके बाद आपको इसमें ऐड करने हैं काचरे जो आपने रेडी करके रखे हुए हैं, वो काचरे आपको इस ऑयल में ऐड कर लेने हैं और सभी मसालों और ऑयल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेने हैं। मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे ड्राई मसाले। ड्राई मसालों में ऐड करना है आपको वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर, टू टेबलस्पून नमक, three tablespoon red chilli powder आपको ऐड कर लेना है और सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। काचरे का ये अचार बनाने में बहुत ज़्यादा सिंपल है, मिनटों में ही बन कर के तैयार हो जाता है और बिल्कुल सिंपल स्टेप्स हैं इसको बनाने के लिए। तो आप इस अचार को इजीली अपने घर पर ट्राई कर सकते हैं और ये अचार यकीन मानिए सालों साल तक ख़राब नहीं होगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी चटपटा अचार बन कर के तैयार होता है। और ये लीजिए दोस्तों, ये जो अचार है काचरे का वो बन कर के तैयार हो गया है। अब बस आपको इस अचार को ठंडा होने देना है। जब ये अचार पूरी तरह से ठंडा हो जाता है तब आपको इसे जार में ट्रांसफ़र कर कर स्टोर करके रख लेना है और ये अचार खाने के लिए रेडी हो जाएगा छः से सात दिन के बाद। और आपको अचार बनाते समय ध्यान रखना है कि जो काचरे होते हैं वो बहुत ज़्यादा खट्टे होते हैं, तो आपको इस अचार में ज़्यादा खटाई यूज़ नहीं करनी है। जैसे कि राई जो है वो ज़्यादा यूज़ नहीं करनी है। आपने ध्यान दिया होगा मैंने यहाँ पर राई दाल ऐड किया है इसमें, जो ज़्यादा खट्टी नहीं होती है। जो सरसों होती है काली वाली, उसको दाल को पीस करके ये राई दाल बनाई जाती है। तो आपको बनारसी राई यानी कि जो साबुत राई है वो नहीं ऐड करनी है और ज़्यादा क्वांटिटी में भी नहीं ऐड करनी है। इस तरह से राई दाल ऐड कर लीजिएगा, ये आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगी। और फ्रेंड्स, अगर आपका और भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके हर डाउट को ज़रूर क्लियर करूँगी। इसी तरह की कोई और नई रेसिपी जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे बता सकते हैं। आपको मेरे चैनल पे कई तरह के अचार की रेसिपीज़ मिल जाएगी, तो एक बार आप सभी चेकआउट ज़रूर करिएगा। तो अब हम इस अचार को एक जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक कांच का जार लिया है जिसे मैंने अच्छे से वॉश करने के बाद धूप में सुखा दिया था ताकि इसमें बिल्कुल भी नमी ना रहे। अब हम इस अचार को इस जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आप कोई भी कंटेनर ले सकते हैं, प्लास्टिक का या चीनी मिट्टी का भी ले सकते हैं।
और ये देखिए, मैंने ये सारा अचार इस जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इस जार को आपको छः से सात दिन के लिए साइड में रख देना है और बीच-बीच में आपको इसे दिन में दो से तीन घंटे की धूप भी दिखाते रहना है, जिससे ये ज़्यादा जल्दी अचार तैयार हो जाएगा। इस अचार को आपको पूरी तरह से ऑयल में कवर करके रखना है, जिससे ये अचार सालों साल तक ख़राब नहीं होगा। ऊपर आप देख पा रहे हैं हल्के से ऑयल की कमी है, इसलिए मैं इसमें और ऑयल ऐड कर लूँगी गरम करके ठंडा करने के बाद। अगर आपके पास किसी दूसरे अचार का तेल भी बचा हुआ है, जैसे अचार ख़त्म हो जाता है और उसका तेल बच जाता है, तो वो अचार का तेल भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। बस आपको इस अचार को ऑयल से कवर करके रखना है। तो चलिए दोस्तों, आप इस डिलीशियस चटपटे मसालेदार काचरे का अचार का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।